हेलो एवरिवन, वेलकम तो माई चैनल ग्यानस्तली गाइज हम करे थे बेस्ट बेंगॉल का जो सेट का एक्जाम हुआ है स्टेट एलिजबिलिटी टेस्ट उस पेपर को हम सॉल्व करे थे ये पेपर का दो पार्ट हम अल्रेडी सॉल्व कर चुके हैं तो यहां से हम कोशन नमबर 21 से लेके 30 तक सॉल्व करेंगे गाइज मैं इसमें टाइम इसलिए थोड़ा सा ले रही हूँ क्योंकि मैं सिर्फ आपको आंसर नहीं बता रही हूँ मैं उस थियोरी को भी थोड़ा सा एक्स्प्लेइन कर रही हूँ बेसिक एप्रोच टू इथिक्स हूँ साड़िट यह जो लाइन है वो किस ने कही थी तो अगर यह लाइन को अगर देखते हैं तो जो पावलो फेरे नील लोडिंग्स और आपकी बूलन स्क्राफ्ट है यह उजुसी नेट के नए स्लावस में आये और इसे बारवार कोशन आया है तो जो नील लोडिंग्स का जो फेमाइन इनकी अप्रोच थी और इन्हों ने उसमें इथिक्स और मोरल लर्निंग में रूटिड इन रिसेप्टिबिलिटी का कंसेप्ट दिया था इनका जो बेसिकली यह पूरा फ्रेमबग था पूरी इनकी जो रिसर्च रही है त बेसिकली इनका जो कंसेप्ट है वो केरिंग और फेमाइन अप्रोच तो इतिक्स और मोरल अजूकेशन तो जो इनकी बुक भी इन्हों ने इसके उपर लिखी है तो यह आपके लिए बहुत इंपोर्टेंट है यह तीन राइटर आज की टाइम पर आपके लिए तो बेंकिंग जो कंसेप्ट है एजूकेशन में वो किस ने दिया है तो पावलो फेवरे है वो तो यह कोशन भी पूछा जा रहा है तो नेक्स कोशन देते हैं अगला कोशन है गाईस कि 26 नंबर का है कि इन स्टैनवर्ग त्यार्किक थियोरी और इनकी जो ट्यार्किक थिय इसका आंसर में बटा देती हूं जो ट्यार्किक थियोरी है यह स्टैनवर्ग की थियोरी है यह इंपोटन है नेट कि सलबस में भी दिया इसमें यह पूछा गया है कि इसकी भी सब थियूरी है तो इस तरह से दूसरी वाली आपकी एक्सपरियेंस से सब थियोरी है और inimसी आपकी constructual है तो यह पूछ रहा है second theory है जैसे first theory जो आपकी है components related है components of theory तो components of theory का answer अगर पूछा जाता तो क्या हो जाता meta components, performance components तो यह components related theory है ठीक है इसी तरह से अगर आपका constructual पूछा जाता तो constructual में आपका adaption, selection और shaping आ जाता ठीक है तो answer इन में से शायद यह हो जाता अब वो से पूछ रहा है कि ऐसी कौन सी intelligence है जो किस से बनती है आपके experience से बनती है टीक experience जो आपके इसमें answer होना चाहिए मेरे according D कि how experience interact with intelligence in the term of the individual internal word and the external word यानि कि ऐसी कौन सी theory है हमें जो internal जो हमारा पूरा है उसको external word से connect करती है तो इसका answer मेरे according D होना चाहिए और final answer तो अब की से ही पता चलेगा अगला question है Carl Rogers से जो Carl Rogers थे इन्होंने जो concept दिया था self का concept दिया था आपको पता होना चाहिए कि self का concept मासलो की theory में भी दिया है और self का concept और लोगों ने भी दिया है जिसमें Carl Rogers भी बहुत important है तो Carl Rogers का जो self का concept है वो personality की theory से है यह नई थियोरी आई है psychology में personality की जो अब एड हुई है थियोरी पुरानी है बट एड हुई है तो Carl Rogers की जो तियोरी है Carl Rogers ने यह पुचा है कि जो टेकनीक यह लगाते हैं लोगों की personality की बारे मित जानने की तो वो कौन सी लगाते है टेकनीक तो इसको क्यू शौट टेकनीक बोलते हैं जिसमें हम यह देखते हैं कि Q-Shot Technique to assist change over time in person as a result of Unistic Psychotherapy यहनी कि जो इनकी Psychotherapy है उसमें यह Q-Shot Technique लगा के इसको Psychology की थियोरी में Personality को देखते हैं इसके बाद आता है हमारा Question No.23 The Man Purpose of In-Service Teacher Education जो Guys Teacher Education है इसको हम टू पार्ट में डिवाइड करते हैं No.1 है हमारा यहाँ पे Pre-Service और दूसरा आता है हमारा In-Service तो जो आप लोग B8 करते हैं VTC करते हैं या जो भी Teaching कर आप Study कर रहे हैं वो सारी कि सारी कहां पे आती हैं आपकी वो आती हैं आपकी Pre-Service में यानि कि टीचर वनने से पहले और इन में आता है कि जब आप Update, Teachers, Knowledge and Skills आप टीचर बन गए हैं और सपोज आपकी Teachings, आपकी Skills को आपकी Knowledge को किस तरह से Improve किया जाए सपोज कोई Technology आ जाती है और उस Technology के According आपको क्या कहा जाता है कि यह Technology Technology सारे Teachers को सीखना है तो Upgradation तो इसके लिए In-Services में बहुत सारे Courses चला जाते हैं इसमें बहुत important पूछा जाता है कभी-कभी Refreses course किसके लिए होते हैं In-Service के लिए होते हैं या Pre-Service के लिए होते हैं तो यह Term भी आपको याद रखना है अगला Question 27 क्यानिंग जो Answer होना चाहिए वह Answer होना चाहिए कि Social movement थी uez Portugal के वाजेए टी तो Social movement थीरी से venant यह स्पाइए होना चाहिए इसका जो आज्सका पराइए शूरी इसका जो आश्सके में नहीं रिलेटिव डिपरिवेशन रिलेटिव डिप्रिवेशन का मतनब क्या होता यह social sociology की कुछ theories है जैसे resource mobilization है social deprivation है social movement theory तो वो आपसे पूछ रहा है कि जब हम compare करते हैं ठीके तो compare करते हैं दो group के बीच में तो जो लोग एक दूसरे के साथ compare करते हैं उस में एक व्यक्ति यह feel करता है कि मैं depravate हुआ हूँ जैसे मैं आपको एक एक अगसांपल देती हूँ यहाँ पे जैसे pension दिया जाता था पहले ठीके और अब कुछ लोगों को pension नहीं दिया जाता तो जिन लोगों को pension का लाख मिला जिनको pension का advantage मिला उनसे वो लोग अपने आपको क्या करेंगे compare करेंगे जिनको pension नहीं मिला तो इनको पेंशन नहीं मिला वो अपने आपको कैसा फील कर रहे हैं वो लग रहा है कि हम डिप्रिवेट हैं तो इसलिए इसका आंसर 27 का क्या हो जाएगा डिप्रिवेशन थियोरी क्योंकि यह रिलेटिड है आपके डिप्रिवेशन से इसके बाद अगला कोशन है कि CAI is used for CAI बहुत आसान सा है यह सभी को पता ही होगा इसका जातर लोगों ने सही आंसर किया होगा CAI का फुल फॉर्म होता है computer assisted interaction यानि कि यह जो हम use करते हैं कि computer को instructions देने के लिए ठीक तो इसका purpose क्या होता है instruction पर पज़ होता है answer आसान था इसका 28 number question है कि the components of special education that should be considered by teachers when working with student with disabilities include instructions ठीक है यानि कि जब आप किसी disability के साथ काम करते हैं बच्चों के साथ करते हैं ठीक है तो किस सरे की components आपको special education में एक teachers को include करने चाहिए तो इसमें क्या क्या आएगा आएगा का इसका जो मेरे recording जो answer होना चाहिए गाइस उसका answer होना चाहिए C जिसमें specification content procedure and environment तो यह जो सारी चीजे है बहुत disabled बच्चों के रिए बहुत जादा important है उसका reason क्या है इसको थोड़ा से समझते हैं कि इस तरह का environment create करना इस तरह का classroom create करना जिसमें सभी बच्चे एक साथ अच्छे से पढ़ सके ठीक है तो यह हो गया इसका answer c28 का 25th number का question है in case of correlation so question जो पूछा गया है वो correlation से पूछा गया कि correlation क्या होता है तो सबसे पहले आपको correlation पता होना चाहिए तो correlation एक relation बताता है दो variables के बीच में ठीक है variable क्या होते हैं इसके लिए अब मेरा वीडियो देख सकते हैं तो दो variable के बीच में relation बताने वाले को हम क्या कहते हैं correlation ठीक है अब correlation या दो positive होगा दोनों variable या दोनों variable negative होते हैं यानि कि जब किसी के बीच में suppose इस question के और इस question के बीच में correlation है आपस में तो अगर इसकी value increase होगी तो cdc बाते इसकी value भी increase होगी और अगर इसकी value decrease होगी तो इस question की भी value decrease होगी यानि कि आपस में ये एक साथ या तो बढ़ेंगे और या एक साथ decrease होगी तो इसका जो answer होगा guys वो क्या होगा इसका answer होगा first और तो कोर्रिलेशन के कई सारे टाइप्स होते हैं उसको आप अच्छे से पढ़ लिजेगा बारबार कोशन इससे पूछा जाता है कोशन नेमर 29 है कि बिच आप फॉलोईंग इस नॉट एन ऐसेंशेल कंपोनेट्स ठी Freunde टीजरर आजोकेशन सोपी सर्वीस और इन सर्वीस दोनों से कोशन है इंपोर्टेंड रा वह पॉएंट फ्री सर्वीस क्या होता है मैंने आपको भी बताया था कि जब आप कर रहे हैं आजे छो इसका इंपोर्टेंट लियृत. उसकोन का एंपटेंट बहुत हुआराण चीज है इंपोर्टेंट नहीं तो फिर इंपोर्टेंटियाँ hard TIME इंपोर्टेंट है जो इनफ क्या है जो नहीं हो इतनी जरीसके इंपोर्टेंट क्या होता है इंटरनिशिब क्स похож chaplifting टीचर एड़ एग्जिवेशन नहीं होना चाहिए क्योंकि जो टीचर एड़ एग्जिवेशन है यह पोस्ट या तो यह जब आप टीचिंग में आ जाएंगे उस से रिलेटिड एक्टिविटीज होता है इसलिए इसका आंसर जो होना चाहिए वो होना चाहिए मेरे according डी इसकी बाद अगला question है guys match the list psychologist and इनके जो contribution है उससे match करना है आसान है इस तरह का question तो आप लोग करी लेते हैं तो इसमें theories पूछी गई है तो इसका जो answer होना चाहिए अभी इसको match कर लेते हैं gene प्याजे और bandura दोनों की theory बहुत असान है call work असान है यह सभी को जातर याद होता है तो इन से हम match करेंगे हम देखते हैं सबसे पहले की bandura का theory क्या होना चाहिए तो bandura ने social theory दिया था social learning theory तो यह इसका answer third होना चाहिए gene यहां से third हो रहा है इसी से पूरा solve हो गया वैसे जीन प्याजे ने cognitive development का theory दिया था जो आपका संग्यान आत्म भी कासिस related था बहुत important theory अगेन अगेन हर exam में पूछा जाता है और जो कोल वक्ते कोल वर्ग ने आपका moral development theory दिया था इस तरह से जो आपका answer हो जाएगा इसका answer आपका हो जाएगा इसका answer आपका हो जाएगा A इस तरह से अब हम देखते हैं कि 30 questions तक हमने solve कर लिया है I will try कि आज में 2 videos और बना दूं जिससे आपका 50% solve हो जाए thank you so much guys to liking us and please like share and subscribe and thank you so much wish you all the best